जहां नमस्कार दोस्तों मैं आप सब का वहीं चीर परीचित दोस्त आज आप सब के सामने आया हूं दोस्तों एक और नई और श्रधी ले करके जो की आपके लिए बहुत ही लाप्रद सावित होने वाली है दोस्तों सबसे पहले तो आप सभी को नमस्कार और हमारा चैनल आप सुनते आ रहे हैं लगतार हमारे हिल्थ टिप्स सुनते आ रहे हैं आप इसके लिए शुक्रिया आएए आज हम एक नई और शदी लेके आए हैं आपके लिए जो कि चमतकारिक और शदी है दोस्तों जो कि एक चमतकारिक और शदी है दोस्तों शहद जी हां शहद के फायदे ल हमारे खान पान का हिस्सा रहा है शुद्ध सहद एक ऐसा खाद पदार्थ है जो कि लंबा समय तक रखने के बावजूद भी खराब नहीं होता है अलब शहद के सबसे बड़ी खोबी यह होती है दोस्तों कि अगर हम बहुत दिने तक उसे रख भी दें श्टोर भी कर दें तो को बढ़ाता है शहद कमजोर तंत्री का तंत्र को ठीक करता है शहद काम शक्ति वर्धक माना गया है जिहां इसका सेवन पूरुशों में टेस्टो टेरोन हार्मोन और महिलाओं में एक्स्ट्रोजन हार्मोन बनाने की प्रक्रिया को तेज करता है जिसकी बड़ावलाद काम शक्ती बढ़ जाती है पुरुशों और औरतों की कैल्सियम आइरन, मैगनीशियम फासफोरस, पोटेशियम सोडियम और जिंक आधी खनीज तत्तों पाए जाते हैं शहद में दोस्तों और इनका उपयोग आप सभी जानते हैं कि हमारी लाइफ में या हमारे मानो शरीर में क्या-क्या है मनुका शहद दुनिया का सबसे अच्छा शहद माना जाता है ऐसा इस शहद में पाए जाने वाले खास एंटी बैक्टिरियल गुणों की वज़े से हैं यह शहद अस्ट्रेलिया और न्यूजी लेंड में पाया जाता है शहद का नियमित सेवन होई हुई शक्ती वापस लोटाता है और शरीर को सुंदर, स्फूर्तिवान बल्वान, दिर्ग जीवी और सुडॉल बनाता है दोस्तों चुकि शहद एक हाइपर स्मोटिक एजेंट है इसलिए इसे गहाव पर लगाने से यह गहाव का तरल निकाल देता है उस अस्थान से बैक्टिरिया नश्ट करके शिग्र भरपाई करता है यानि कि आपको गहाव हुआ है तो उस पर आप शहद लगाते हैं तो इसमें गर्मी होते है अगर आम लेंग्वेज में हम बोलें तो जिसकी बदोलत होता क्या है दोस्तों कि हमारी बोडी से यानि कि हमारे घाव में से मवे निकल जाते हैं तो हमारा घाव जो होता है वो जल्दी ठीक हो जाता है घाव पर शहद सीधे लगाने की बजाए इसे पटी या रूई पर लगाकर फिर घाव पर लगाना चाहिए टाइफाइड निमोनिया में शहद सेवन लिवर और आतों की कारे छमता बढ़ाता है पेशाब के इंफेक्शन में दाल चीनी पाउडर और शहद को गुनगुने पानी में मिलाकर पीने से बैक्टिरिया दूर होती है और आराम मिलता है दोस्तों शुद्ध शहद आखों में लगाने पर जलन होती है परंतु चिपचिपाहट नहीं होती है यह उपाए नेत्रे जोती को बढ़ाता है तो इस प्रकार आज हमने देखा दोस्तों कि शहद खाने के हमारे लाइफ में क्या-क्या फायदा है वैसे गर्मियों में अगर हम शहद का सेवन करते हैं तो भी हमारे लिए सितलता परदान करता है यह शहद एक बहुत ही गुणकारी और शदी है दोस्तों इसका समुचीत और उचीत मातरा में सदुपयोग के रूप में हमें प्रयोग करना चाहिए धन्यवाद अगली बार हम आप सभी से मिलेंगे एक और नय टॉपिक को ले करके एक नई और शदी को ले करके तब तक के लिए नमस्कार